प्रोब्लम नहीं होने चाहिए चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे त्रिकुडमीती का टाइप 4 टाइप 4 पढ़ेंगे उससे पहले टाइप 3 में दो कोश्चन आप लोगो दिये थे उस बात को समझ लीजिए टाइप 3 के दो कोश्चन बना रहते हैं उसके बाद टाइप 4 लोग जो दिय थे वो था लाग 10 1 डिग्रीग लाग 102 डिग्री डाट दर्ण डाट दर्ण दर्ण डाट लाग 10 1989 था कंफ्रम लods 10 fellond मतलब कि एक दो तीन चार पांच छे साथ नव दस कहां तक पहुंच गया कहां तक नमासी तक नमासी तक पहुंच गया कैसा कुछ बात लिखवाए थे वह भी भी लिखवा देने लोग वन बेस टेन बरावर होता है बाव जीरो या इसी को एक और रुक में बोला जाता है 1 बरावर 2 या कहेंगे लॉग 3 बेस टेन बरावर जीरो एक समझ को बोले या इसको बोले दोनों का फेलोग 0 होता है यहाँ पर 10 नहीं है देखिए लौक का बेस कुछ कुछ भी नहीं होता है तो उसके best 10 मांने लिया जाता है दस माने लिया जात है वासमंगे चलिह आते हैं अत्यap हुआ हम कहां कोचने का कोच्छिस करेंगे क्या हमां से बात बनेगा पहलि बार में होता है कि सब कहसे सोचे क्या कल सोचे तो यह आप लोग को सोचने के लिए हम बता दे रहे हैं कहां से सोचना चालू करना हूँ हम आपको बता रहे हैं तो सोचना आपको चालू करना है log 10 1 से नहीं log 10 2 से नहीं आपको सीधे सीधे सोचना चालू करना है log 10 45 से कई यह क्यों सर इज यह को लखा है यह बोला देगे गुणे डोट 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 डॉट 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 ये इसको लिख दिए लॉग 1045 का वैलू एक बटन यहाँ पर बेस क्या नहीं है डॉट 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 लॉट 1089 आपको बहुत अच्छा से पता होना चाहिए कि इसका वैलू जिसका बेस नहीं दिया रहता है उसका वैलू लॉट बेस नहीं हो इसका वैलू जीरो होता है उपर में लिखे हैं तो हमारा आगे लॉट 10-1 डिगरी लॉग तेन तू दिगरी डॉट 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 गुने जीरो डॉट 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 लॉट टैन नमासी इस इस्तिती में हम कह सकते हैं कि इतना में जीरो से बुना हो गया तो क्या आजाएगा बाबू यह हमारा पहला कोश्चन के अंसर इसको स्क्रीन सॉट लीजिए पुनह देख लिए हम कहां पर सीदे पुप शे यह हैं लोग 1055 पर 1045 का बैलू कितना होता है 10500 का value 1 होता है इसलिए मैं लोग 1 लोग 1 मिल गया है तो लोग 1 का value कितना होता है 0 0 में इतना सगुना करता है तो क्या पड़ाप्त हो जाएगा hero ठीक है तो मिल गया अपना hero जो सब को बना सकता है 0 वो है 0 हटा रहे 17 नमबर question देख लीजे गराम से मस्ती से देखिए 16 बन गया है 17 देख लेते हैं 17 आपके question क्या है cos cos 20 plus cos 40 plus cos 60 plus cos dot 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 cos 160 plus cos 180 यही आपका question है ठीक है cos 180 तक question है अब कहिए गया सारी इसको क्या किये जाए बता रहे है समय नेक प्रयास करेंगे जैसे ही question series क्या है सुनिए जैसे ही question series क्या है और और वो गूना में रहे गूना में रहे गूना में गूना में तो आपको एक बात समझ लेना होगा कि देखना होगा कि किसी का भैलू को जिड़ो कर देगा जैसे पिछला कोश्टन लोग 10-1 निकाले लोग 10-45 का भैलू 1 आ गया लोग 1 लोग 1 का भैलू जीरो हो गया था तो लेकिन जैसे ही question पलस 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 में आ जाए पलस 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 में आ जाए तो एक काम करते हैं इसमें क्या करते हैं इसमें हम लोग को देखना होता है बाबो कि जोड़ा लग रहा है कि नहीं जोडने वाला है कि नहीं पलस है तो जोड़ना चाहता है कर रहा है कि हम जोड़ सकते हैं भाई जोड़ हो हमको तो जोड़ा लग रहा है कि नहीं कि किसका किसका जोड़ा लगगा देखो वाबो हम क्या देखते हैं कि 2 का भैलू जोड़ के 90 हो जाए 2 का भैलू जोड़ के 180 हो जाए 2 का भैलू जोड़ के 360 हो जाए यही सम हम देखते ह तो अभी हम देख रहे हैं कि मेरा दूखों लोग का जोड़ के मान 180 हो रहा है तो इसके बगल में 140 पुड़ा होगा तो इन दोनों का भी फैलू 180 हो रहा है इसका मतलब हम कह सकते हैं कॉस 20 का कनेक्शन कॉस 160 के साथ हो सकता है यह इस लगन में पार हो सकते हैं दूनों लोग उस परकार से कॉस 40 का कनेक्शन कॉस 140 से हो सकता है यह भी इस लगन में निपड़ सकते हैं उसी परकार से यह भी देखें दूनों का भेलू 180 यह भी दूनों का भेलू 180 प्लस कॉस के साथ 60 का कनेक्शन किस के साथ पाब से कुस एक सब्सक्राइब कर हो थिक लीगली कनेक्शन है पापा वहला जो हम देखते हैं यह फैनwyn 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180 देखिए भाई, 120 का 160 के साथ हो गया ये इसके साथ, 140 का हो गया इसके साथ है, इसका हो गया, इसके साथ, इसका हो गया बच कौन गया? इस लगन में नहीं जाने वाला जो है, वो कौन है? 180 तो प्लस, कॉस, 180 लिख दी जब सिरीज एक जैसे चल रहे हो जैसे दो आदमी आए, दोनों का वजन 100 के जी फिर दो आदमी आए, दोनों का वजन 100 के जी तो अगला भी आदमी आगा तो उसको भी बोलेगे, दो आदमी रहेगा, तो 100 के जी अगला भी दो आदमी आगे, तो बोलेगे, 100 के जी क्योंकि छलने लगा वह है देखे धेयान दिजियेगा इन दोनों का मान इन दोनों के जोड़े ते 180 इसका मतलब यह जैसा है आदमी आदमी इसका मतलब एक जैसा चल रहा है तो क्या किया जैसा कर लेंगे कोस 20 प्लस कोस 160 का भैलू क्या हो रहा है यदि इसका भैलू 50 आ गया तो इसका भैलू 50 आएगा इसका भैलू 50 आएगा इसका भैलू 50 आएगा लेकिन इसका भैलू 50 नहीं आएगा बात समझ पारा है इसका भैलू 50 नहीं आएगा इस बात को समझना है क्योंकि इसके पास किवल यह अकेला है यह जोड़ा में नहीं है जोड़ा में नहीं है तो इस लगन में पार होने वाला यह नहीं है बात समझे तो इसको हम देख लिए कोस 20 अपलस इसको हम लिख सकते है cos 180 minus 20 ठीक है उसको लिख सकते है cos 20 और उसके बाद क्या लिख सकते है हम कहेंगे 180 के साथ cos cos ही रहेगा यह बात तो confirm 20 तब 20 लिखाएगा किस quadrant में आएगा हो quadrant जरूरी है किस quadrant में second quadrant में और second quadrant में यह minus होता है एक दूस्य में से घट के मान कितना हो जाएगा जीरो इसका मतलब जो मेरे को स्रीज प्राप्त हुआ है एक स्रीज, दूसरा तीसरा, चौथा जितने भी जोड़े लगाए है जितने भी जुडिया बनी है उसका value कितना हो रहा है बाबू उसका value 0 हो रहा है एक का हम देख लिए सब की देखने की जोड़े जोड़े है मूड हो तो इसको भी आप देख लिज़े मूड हो तो इसको भी देख लिज़े कोई मेरे को टेंसर नहीं है लेकिन हम बोले कि इसका और इसका 180 इसका भी value 180 इसका मतलब एक देखे काफी है और एक देखने के बाद मेरे को पता चल गया कि एक इतना का भेलू जीरो इसका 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 मान लिख सकते हैं जीरो इसके लिए इसके वावू जीरो इसके लिए वावू 0 बोग पलस कॉस्ष एकसव स्वाउत्य गाम याद है तो मस्त नहीं याद है तो बस्तka नहीं है इसको निकालना पड़ेगा में वाला चले तो देखते हैं किसी का भैलु जीरो तो नहीं हो रहा है ना उससे एंसर आपको या तो पूरे सीरीज का जीरो आज़ाएगा नहीं तो पूरे सीरीज का एक आ जाएगा यदि सीरीज पलस में चले तो जोड़ा लगाते हैं जोड़ा जोड़ने के लिए वो हाथ बढ़ा रहा है पलस कर रहा है भई आव हम तुमनों मिलके बढ़ा हो जाएं यह हो जाएं वो हो जाएं तो जोडने के लिए प्लस में चले तो तीस बात को जैसे याद कर लिजे नहीं विश्वास है तो याद कीजिए दो सीरीज उपर में दिखाते हैं अभी यह सीरीज आप लोग पढ़े होंगे को जोड़ेए इसका मान सीरीज को क्या क्या मान हो सकता है यहां यहां पे विश्वास्य के जगा정을 लिखते ते हैं बदल नहीं जाता है कुछ भी संभव लेकिन कुणा मेवले जैसे कॉस 1-2-2-2-1-2-1-2-2-1-2-2-2 6-8-2-2-3-2-5-2-1-2-2-2-4-2-3-1-2-4-3-1-2 कोई परमाना नहीं है इस बात को दिमाग में बैठाएंगे अब हम कुस्चन करेंगा नेक्स्ट इसको अप उतार लेंगे और नेक्स्ट के लिए मतलब यह 17 नमर कल का कुस्टिन था अब हम कुस्टिन पढ़ाने जा रहे आपको आज का आज का प्रस्ण आपका है बहुत बिंदास बिंदास कोस्टिन और हम चैलेंज कर रहे हैं कि आप एक दो कोस्टिन के बाद गल्थी करना इस्टार्ट करेंगे मैक्सीमम लोग लेकिन आज पढ़ने के बाद गल्थी होने का कोई संभाव नहीं आप पढ़के तो देखें कि क्षच्चन और फस्ट टाइप फोर पढ़ रहे है ठीक है मिरा टाइप फोर है क्या है कि तिर्भूज हाँ यह बात आपको याद है यह वह बात कि यदि टैन ठीटा बराबड दे दिया हो टैन ठीटा बराबड तीन बटे चार तेंट थीटा बबाव होता है लम बटे में अधार इसका मतलब हो गया तीन बटे में चार लम मतलब परपेंडू किलर बटे बेस कहते है ठीक है तो इसका वैलू आप निकाल देंगे तो कितना मान आ जाएगा अंदर रूट तीन का स्कॉयर प्लस चार का स्कॉयर कितना आजाएगा पावू 25 यानि बराबर पांच आजाएगा न यह ओला के काम है अभी यह ओला के काम है इसलिए बोल रहे है हका आधर को क्वेश्चन कहा रहा है त्रिभूज पीक्यू आर में कुण क्यू बराबर 90 डिग्री तथा टैन आर बराबर एक बटे रूट थी हो तो हो तो साइन पी बराबर बट साइन पी का भेलुक पूछ रहा है साइन पी साइन कौन पी का भेलुक पूछ रहा है बोली जल्दी जल्दी विक ट्विक ट्विक जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं को उन लोग के लिए जो लोग समझ पा रहे हैं वह बिंदास कोई दिक कर नहीं ऐसे गीच लेते हैं इसमें कर रहा है कि हम नाइंटी है क्यूप यहां पी क्यू आर अब क्या कोश्चन कर रहा है कि टैन आर बराबर टैन आर बराबर के इतना हो गया बाभू तो इतना यहां से दो तरीका है बनाने का दो तरीका है बनाने का आर यहां है । दो तरीका है बनाने का, पहिला तरीका है, कि 10R है तो यहाँ पर दोन तरीका बता जते हैं, Basic Question है, 10R है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, एक बटे में रोट 3, 10R बाव होता है, लंब बटे में अधार, इसका मतलब, इसका वहलू 1, इसका वहलू रोट 3, तो इसका भेलू था हम निकाल लिए सकते हैं, एक का स्कॉयर्ट प्लस रूट थी का स्कॉयर्ट, इसका मतलब एक प्लस तीन, इसका मतलब चार, और चार का भेलू दो, अब मेरा पुछ रहा है, साइन पी, अब यह अपना कोन यहां लेके चला गया, यहां, कोन के सामने वाला बग नीचे वहला बगल जिसके साथ कोन लागा होता है, अधार, और इसके साथ जो कोन लंबा वहला होता है, ठीक है, तो साइन पी बढ़ाबर, साइन पी मतलब, साइन पी बढ़ाब हम कह सकते हैं, लंब बटे में कोन, लंब बटे में कोन, यानि होजा है, रूट थीरी ब लेंगे एoter आ digamos और ठीटा के सामने लूंब होता है इस बात को समझे लेंगे कि दूस्ट्स्रा बनाने का तरीका क्या है डाल मैं इसको दूस्ट्स्रा बनाने का तरीका है दूसरा बनाने का तरीका है आप समझेंगे कि हम इसको Q90 ये P ये R हो गया इसका भैलू अब ध्यान देंगे 10R बराबर 1 बटे रूट 3 आपको पता है कि 10 कीतना का मान एक बटे रूट 3 होता है 10 30 का मान लिख सकते हैं 10R बराबर 10 30 ये 10 से 10 केंसिल यानी R का भैलू 30 दिग्री इसका मतलब भैलू कह रहे हैं कि हमारा 30 दिग्री है आपको याद होना चाहिए कि ये 90 ये 30 तो इसका भैलू 60 कई से 180 में से इन दोनों को घटा लिजिए 90 पलस 30 को तो आपका आजाएगा कितना साथ हा जाए गया इसके बहलू साथ अब मेरा पूट्स रहा है साइन साथ ऱषय साथ कैसे सांसषस राख चाहेए संब पी पूछ रहा और पी का भैलू कितना इस पीकर वहलू को ज 느ूए पीकर बहू आगया मेरा Tä कर यानि साइन साथ बराबर कितना रूट ती twists इक्ateur न कि कि अपने आपको मजबूत समझों मजबूत ऐसा कि हमको सब चीज समझ में आ जागा ऐसा नहीं समझना है कि हमको नहीं समझ में आगा इस बात को समझेंगे कि क्या नहीं समझ में आएगा तो आप हार रहें यह से बात को समझेंगे कि कुश्चन नमबर दो कि कुश्चन नमबर दो पढ़ते हैं वहाद दो है तैन ठीटा बराबर एंट ठीटा बराबर कि बाड़ा अगटे में पांच हो तो हो तो साइन ठीटा शेक ठीटा कोट ठीटा इस सब कमान बता दीजिए यह सब कमान क्लियर क्लियर आ जाते हैं हाँ एक बात और उस चीज़ को अब रटवाएंगे कि पाइथाकोरस पर में शमकुन तिर्भुज में कुछ आपको ट्रिपलेट याद करना होंगे क्या तीन चार पांच पांच बारह तेरह साथ चोविस पचीज आठ दच छो आठ दस यह सब तो यह सब आपको याद करना होंगे जो हम आपको अराम से लिखवा देंगे ठीक है इस बात को समझेंगे कि यह सब आपको याद होने चाहिए यदि याद रहेगा तो आप जल्दी जल्दी कोश्चन कर पाएंगे जैसे यह कहता है लंब बटे में अधार तो इसका लंब यहाँ पर ठीटा यह मान लिए तो लंब हो गया बारह अधार हो गया पांच तो हमको लीख सकते थे पांच 179 पर आप इतना आपके पास समय नहीं रेगा इस बात को आप समझेंगे ठीक है इस बात को आप समझेंगे ठीक है हटाए इसको यह चीद देख लीजिए कि आपका कितना आगया करण तो करण आपका आगया बाबू हो मैं तेरह आप साइन ठीट भाट होथा है, सेख ठीट आ होता है, किसका उल्टा है कोस का इसका उख आधार भाट इना तेरह बटे में पांच क्रोन बट्टे में अधार और कौट ठीटा वाइक अधार बट्टे में लंद यानि पांच बट्टे में बाड़ा ये तो इसका उल्टा है ठीक है इस चीज को आप समझ लेंगे ध्यान दिज्येगा अब यहां से कोश्चन अच्छा अच्छा हम लोग करना चालू करेंगे पहले हम कुछ चीजी लिखवा देते हैं इस चीज को आप लोग दिमाग में रखेंगे कैसे निकलता वो भी बता देंगे लेकिन अभी आप दिमाग में रख लिजिए क्या तीन चार पांच इसी के आगे बढ़ेंगे तो हो जाएगा छो आठ दस इसके आगे बढ़ेंगे तो नो बारह और उसके बाद पंदरह इसके आगे बढ़ेंगे तो कितना हो जाएगा बारह उसके बाद शुल्ला और उसके बाद कितना से गोना करना है चार से चार से बीस यह च बढ़ सकते हैं ठीक है और उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो 15 अब उसके बाद का 20 परचीस यह आपको पॉइंट हो गए रहे हैं हम आपको यह आगे बढ़ा-बढ़ा की याद करा रहे हैं कि जैसे नहीं और आगे मंगें तो क्या हो सकता है इस बात को समझेंगे तो कि चलिए इसको वब आब मुआ देते हैं इस को उभाड़ा ने पीन नमबर कोस्चन हाई थीन नमबर उठ्ष्चन है तो फ्रस्पपश को सब्राइब है कि नमबर तीन देखतर तुर इसे teak जरू हो तो 1-sin θ बटे में 1 प्लस कोफ ठीट कब हैलू गयाद करें हाँ किलियर समझेंगे इतना कब हैलू चाहिए अई कि इसको युच सकते हैं थैन ठीटा विडरावर क्या लिख सकते हैं बभू 4 बटे में 3 फीक है अब एक बात समझने के कोशि़ से और उस चीज को हम्हें एक कोश्च नमर 4 भी लिख देते बस 3 कोश ठीटा वरावर यहां पर ये 10 ठीटा बराबर 3 बटे में 4 होतो होतो हमें चाहिए cos ठीटा minus sin ठीटा बटे में cos ठीटा plus sin ठीटा ठीक है क्या हम बोल दिये क्या हम बोल दिये इस बात को समझ्झे के कोष्ट करेंगे समझ्झे का कोष्ट किजिए हम क्या बोल रहे है हम बोल रहे हैं इन दोनों में अंतर क्या है फर्त क्या है आप यदि जल्दबाजी की spirit बनाएंगे तो कहीं गलती तो कहीं सही हो जाएगा कब गलती कब सही होगा इस चीज को आप समझने का प्रयास करेंगे हम बादार हैं कि जैसे इतना हो गया और इतना को आप इस पर एफ यह होगा टार दिशकन को जागा 5 निकाल भी सकते हैं 4 का स्कुर्ण स्कुर्ण पलस तीता स्कुर्ण बढ़ाओ पांस यहीं 25 बढ़ाओं पार द्यांट आज देखिए अब यहाँ पर भैलू रखतेंगे एक माइनस लम बटे में करण चार बटे में पाँच होल बटे में एक पलस अधार बटे करण तीन बटे में पाँच बड़ा हो गया एलसीम हो गया पाँच पाँच माइनस चार होल बटे में एलसीम हो गया पाँच पांच प्लस तीन ये से ये कंसिल मेरा भैलू कितना आ जागा हो मेरा भैलू आ जाएगा कितना आ जागा एक उपर से और एक बटे में आठ आ जागा एक बटे में आठ आ जागा लेकिन कब एक बटे में आठ कब आया फिर से देख लेते हैं लमप बटे में कन, चार बटे ये और उसके बाद अधार बटे में ये, तो इसका माना गया एक बटे में आठ, तो हम एक बात बोलने जा रहे हैं, इसको लेकर बनाइगा तो कभी गल्ती नहीं होगा, लेकिन क्या गल्ती होगा हुगा उस चीज को हम अभी बताेंगे, इस ची भी बना के-स चल सकते हैं इसको अभी बना सकते हैं लेकिन हम ईसको बना नहीं रहें ऑद्धन अब और दोनों को इसको बना लिए मैं अगा दर चान नमर तीन को और या अब लगा एंसर कितना आया था याद रखिए एक बट्टे में आठ अब लगा एक बट्टे में आठ उस चीज़ को आप लोग याद रखिए गा कोच्चन नवर था हम लोगा तीन तीन का अंसर आया था टैन ठीटा बराबर तीन बट्टे में चार और पूछ रहा था वन माइनस साइन ठीटा बट्टे में वन प्लस कॉस्ट ठीटा ठीक है यही था ना कोच्चन वुल्टा लिख दिया का हो हूँ है चार बट्टे तीन था देखलते हैं लंब बट्टे करण अधार बट्टे करण यह था चलिए अब उसके बाद कोच्चन नुमर चार मेरा कितना थिरी टैन ठीटा बराबर फोर टैन ठीटा वाव थिरी हो तो कोश्ट ठीटा माइनस साइन ठीटा बट्टे में कोश्ट ठीटा प्लस साइन ठीटा यह भैलों अब क्या हम आपको बताने जा रहे हैं दोनों को समझें क्या हम बताने जा रहे हैं हम आपको बताने जा रहे हैं इसमें और इसमें फर्क समझ लीजेगा समझ लीजेगा तो ही अब गलती नहीं कीजेगा आप लोग के एक आदत बन गया है कि आदत बन गया है कि आप लोग के एक आदत है उस आदत को हम छुड़ाने के कुछ करते हैं गलत आदत है आदत सही हो तो इनसान बहुत अच्छा काम कर सकता है और आदत गलत हो तो कहना ही नहीं है क्या कर सकता है अब बात समझे हम लोग कि इसका मन होता है साइन बैंटे में का उसका मान आया था याद किसमा एक बटे में आठ ओरीजिनल मान же यो ब्रटे में 8, confirm न, इससे बनाये थे तो, 4, 3, 5, इससे हम बना के चले थे, तो मेरा ओडीज्नल मानocal एक बर्टे में 8, ये रीयल मान था, ये एंसर था, ака बढ़ाबर 4 बरटे में 3, इसको लिख सकते हैं, गदे वन में 4, थे में 4, तो इसमें साइन ठीता बते कोस ठीता क्या हो जाएगा को टीन मुट्टे में चार आप सोचता कंगी काया एयसा लोजिक घथ इसको बार बार बोल रहें समझे आ समझ में आजाएगा हम बोल रहे हैं कि यदि इसको ऐसे बनाने का कोशिस किया जाए कि यही मान sign का value 3 cos का value 4 sign का value 4 cos का value 3 रख दिया जाए तो answer आ रहा है कि नहीं क्योंगी आप लोगा आदत बन गया है तो आ रहा है कि नहीं तो एक बात बता रहे हैं ध्यान दिजीएगा यहां इसका real answer था एक बटे में 8 इसका answer फिर निकाल के देखते हैं इससे तो घाёт एक माइनस चार बटे में एक पलस 3 इसका माना गए माइनस 3 बटे में 4 रियल answer कितना था? रियल answer कितना था? एक बटे में आःख अभी कितना आ गया? माइनस 3 बटे 4 गलती हुआ क्यों, क्यों गलती हुआ, गलती हुने का वजह क्या है, इस चीज को समझेंगे, गलती हुने का कारण क्या है, तो गलती हुने कारण, अकर यहां रखेंगे तो गलती हुआ क्यों नहीं, बिल्कुल नहीं, यहां क्यों नहीं गलती होगा, यहां क्यों गलती हो गया बाबु यहाँ पर यही कोई कॉंस्टेंट चल रहा है कॉंस्टेंट चल रहा है कोई कॉंस्टेंट चल रहा है ऐसा काम नहीं करना है जबकि अंस बटे हर के रुप में हो भिन के रुप में हो और के वल साइन कोस्ट चले तो ऐसा काम हो सकता है ऐसा काम हो सकता है एक बात और बोलेगा भी उसको रुख ले रहे हैं उस पर आप क्या करते हैं उसको गलती करते हैं कि नहीं अभी हम क्या बोले हैं कि Constitution चल रहा हो तो ऐसा काम नहीं करना है तो किस से काम करना इससे काम करना इससे इससे कभी गलती नहीं होगा जबकि यह ऐसा Connect बाटे Sign के रूप में चैज魔 साइन बाटे surprise कोजम के नूम में बट्टा के रूप में हो और constant नहो तो यह काम हो सकता है यह कोई दिकत इसमें नहीं है आईए इस चीज को तब बना लेते हैं इसको बना लेते हैं तो इसका मान हो जाएगा कितना इसका मान मान. episodes of 111 इसका बैलू कितना जाए? 1वर्टे में 7 इसका बैलू एसे नहीं बनाना है ऐसे नहीं बनाना है क्लियर क्यों क्यों क्योंकि यहां पर क्या है कोई constant जुटा है इसलिए एक चीज को छुपाए है वो आपको रखे हैं को चीज आप कहा करते है इसको हटा दे रहे अब बात यह है कि क्या सर यह ऐसे नहीं बन जाता यह ओला question ऐसे ऐसे कि इसका मान लंब का मान इतना अधार का मान चार उसका मान इसका मान पांच और इससे मान रखके बन जाएगा रख देते हैं cost ठीटा बावर 4 बटे 5 cost ठीटा बावर 4 बटे 5 minus sign ठीटा बावर 3 बटे में 5 फोल बटे में 4 बटे 5 प्लस 3 बटे 5 इस इतिती में LCM 5 4 में से 3 घट गया LCM 5 4 प्लस 3 हो गया ये से ये कैंसिल हो गया एंसर 1 बटे में यानि ट्रिपलेट जो है वो कभी गलती नहीं होगा लंब कणाधार कभी गलती नहीं होगा लेकिन ऐसे बायन आएंगे तो गलती होने का समभावना कब है जब आप समझदारी आपके पास नहीं होगा तब तो क्या आप बात समझ ले रहे हैं कि इस गलती नहीं करने का सही तरीका क्या है कि अंसर 1 बटे हर के रूप में हो लेकिन कोई constant न जुड़ा हो इस परकार से तब बनाएंगे और अब इसको और भी एक विस्तित रूप देंगे इसको हटा रहे हैं अगला question करके हमको दिखाए question नमर 5 question नमर 5 2-3 question अब लागतार आप लोग के लिए 10 theta बढ़ावर x बटे y हो तो x sin theta plus y cos theta होल बटे में x sin theta minus y cos theta इसको पहले बना लेंगे और एक रिविजन के लिए पूना है question देंगे इसको पहले बना लेंगे देखें तो बोलना चलू करें देखें हाँ यह वोला concept लगा लेते हैं कौन सा concept इसमें कोई constant है क्या नहीं है sin cos बटा में है तो लग सकता है sin theta बटे में cos theta बढ़ावर x बटे y sin का value x cos का value y यानि x गुने x plus y गुने y होल बटे में x गुने x minus y गुने y यानि मेरा answer हो जाएगा x square plus y square होल बटे में x square minus y square confirm क्यों लग गया कोई constant नहीं है गलती से हमाँ ऐसा लिख देते 2 plus तो नहीं लगता है यह बात समय लेए गलती से हम ऐसा लिख देते इतना तो नहीं लगता माइनस लिख देते नहीं लगता यह नहीं होने की करा यह लग गया इसका नंबर नहीं काउंट करेंगे पांच नंबर हुआ है इस पर देख लिया जाए इस पर सही हो रहा है कि गलती हो रहा इस पर इस पर देख लिए तेंसन कहले मैं देख लिते हो गया लवबते में धार इसका मान हो गया एकस स्कुररड प्लस य स्कुररड कनफर्म देख लिते है क्या करांटी है कि अभी सक्षों किसर पता नहीं हाँ एक्स इंटू लम बटे में कौन है एक्स बटे में अंदरूट एक्स स्क्वार प्लस वाई स्क्वार देखे कि कितना समय लगा है प्लस वाई गुने कोस्ट टाग बहलू अधार बटे में कौन अधार बटे में कौन, y बटे में, अंदरूट x स्क्वार प्लस y स्क्वार, होल बटे में, होल बटे में, इसका भालू, x गुने, लम बटे में कौन, यहीं, लम बटे में कौन, x बटे में, अंदरूट x स्क्वार प्लस y स्क्वार, माइनस, उसका बाद यह, y गुने, अधा आउट्टे मैं, अन्दरूट, x², प्लस y², प्लस y² प्लस y² मैं, अन्रूट, x², प्लस y², हेल भडटे में, कितना होजेगा हेल भडे नकल्डटे में, झी ते स्कॉज़, एहीन, दिखा रहा है, शे, चलिए, बटाब जोड़ कर लीजेगा नई भी दीखे तो बराबर कितना होज़ेगा इसका LCM सेम इसको हटाक उपर कर दोते हैं इसका LCM हो गया यहाँ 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 अन्दर रूट दोनों सेम है देखिए LCM X स्क्वार प्लस Y स्क्वार उपर में हो गया मतलब इतना बड़ा बनाने की ज़रूरत नहीं है को हम जो बताएं उस बात को फॉलू कीजिए मस्त मजायेगा कुश्चन नमर पांच था हमारा हटाएं इसको एक कुश्चन ऐसे ही बस आपको हो गया पांच 10 θα बराबर 12 होतो होतो sine theta प्लस Cos theta बठे महेs sine theta माइनस Cos theta एक कुश्चन और एक कुश्चन sine theta प्लस 1 बठे महेs Cos theta माइs प्लस 1 दूसरा कुश्चन इसके लिए ये वोला नियम इसके लिए कौन सा नियम तो इसके लिए मेरा उपपर फुरा स्कॉर लिख दते हैं 5 10 ठीटा बरावर 12 इसके लिए कौन सा नियम साइन ठीटा बटे में कोस्ट ठीटा बरावर कितना हो जाएगा बाबू यह उलाणी हम इस पर काम कर सकता है लेकिन इस पर नहीं काम कर गले कोई कौंस्ट्रेंट जूड़ा है तो इसमें क्या आप करेंगे तीसमें ट्रीपलेट यानी सम्धोर एनी पैठगुरस पर में 12, 5 तो पता है निकिता होता है 12, 5 तो 13, दैसे इथितिते में यहाँ पर हो जा यह चीज समझ लेंगे, जबकि यहां यह चीज नहीं लागू करेंगे, यहां पर यह नहीं करना है, 12 प्लस एक बटे में 5 प्लस एक यह उला नहीं करना है, यह नहीं करना है, यह उला यहां नहीं लागू होगा, क्यों, क्योंकि यहां पर, तो यह क्या लागू होगा, यह उल रहट हो जाएगा साइग्ड बारा बटे में 13 प्लिस डीक रहां से कितने अंसर आए 13 मीशों जब जो एक जंए नहीं दीन लिए नहीं और आंगा प्लसलिए प्लासटे एक content 5 बेंदेरा प्लस एक जेसे कर लद दों ट्यों आ 18 एंसर औरिजिनल, रियल एंसर सही है, 25 बटे में 18, 25 बटे में 18 रियल एंसर सही है, फलतु ऐसे ही एक कुश्चन दिये हैं, पलतु क्या होता है, फलतु पढ़ाते क्यों हैं, अरे फलतु कहने का मतलब वो उसको count नहीं करेंगे, बाकी वो concept इसमें है, इसमें लागू हो गया ये वोला, लेकिन इसमें ये वोला लागू नहीं होगा, कहिएगा सर ये वोला इसमें लागू होता कि नहीं, अरे भाईया ये तो सबका बाप है, ये कहीं लागू होगा, हर जगा पर, लेकिन ये वोला नियम, वहीं पर लागू होगा, जहांपर बटा में, कॉस बटे हाटा रहे हैं इसको देख रहे हैं इसका एंसर कितना था रियल एंसर पत्चीस बटे में 18 जबकि क्या एंसर आया था देख लिजिए गाँ अब कोस्चेन नमर्म करेंगे छौब किसे नमर्च हुआ सूर करते हैं बाँ हेसित हैं आमawareगे कर दो चलिए कोस्चेन नमर्म शौब करते हैं जो कुश्चेट नमर्च रुऄ 6 क्या है, question number 6 है, 4, 10 theta, बढ़ाबर 3 होतो, होतो, हमारा question कर रहे है, sin के पाउर 4 theta, प्लस cos के पाउर 4 theta, बटे में sin theta, प्लस cos theta, बढ़ा होती है, कोशिस किया जाए, कोशिस करें, आप लोग बना लिये होंगे, मालने के बना लिये होंगे, नहीं बना हैं क्या, चलिए हम बताते हैं आपको, हम बताते हैं, देखिए ध्यान दिजिएगा, इसको आप बनाने का तुरंट तरकीम सुचेंगे ऐसा, 10 theta बढ़ावर, 3 बटे में 4, सब लोग देखें, इसको कहेंगे, sin theta बटे में, cos theta बढ़ावर, क्या कहेंगे बाबो, 3 बटे में 4, तुरंट कहेंगे, 3 का क्यूं, 3 के पहुण 4, प्लस 4 के पहुण 4, फोल बटे में 3 प्लस 4, यही कहेंगे आप, इसका मतलब 18, इसका मतलब बता है 256, बटे में 7, जोड़ेंगे तो इसका मतलब होगे 7, इसका मतलग 13 जोड़ेंगे तो 8 पाइ 13 और यह होगे आपका 3 कि यही अपने इंसर लगा देंगे यही आप मैक्सिममम लोगों के चलो ऐसंद कहां तो बताये थे साथ्थ तो बताये थे को समिधे कॉस्ट साइन अग xi कौन सा एंसर होगा इस बात को समझेंगे कौन सा एंसर होगा हम कहने जा रहे हैं कि यह नियम नहीं यहां पर लागू होगा क्यों क्यों का जबाब हम बोलने जा रहे हैं कि जब इसके पावर अलग-अलग हो जब इसके पावर अलग-अलग हो तो यह नियम नहीं लगता है यह आप लोग सरलीकर्ण में कभी पढ़े होंगे सरलीकर्ण तो हमको पढ़ाना है वहाँ पढ़े होंगे उसी का घ पार्ट है तो यह उला मेरा Jam sir बनाया हुआ गलत है तो कहीया क्या सही होगा sir तो लगाना होगा triplate यानि लगाना होगा यह चीज कि ये लगाना होगा कि 10 ठीका आया बाबू तो 3 बटे में 4 इसका मतलब 3, 4 तो इसका भेलू 5 तो इसका भेलू क्या हो लिख सकते हैं बाबू तो लिख सकते हैं लम बटे में कॉर्ण यानि 3 बटे में 5 का होल पाउर 4 प्लस इसको अम लिख सकते हैं 4 बटे में 5 के होल पाउं और 4 ठीक है इसको अगते हैं ठीक है आज उसके बाद होल बटे में कॉल बटे में तिन प्लस अधार बटे में कॉल पाउंच इससे हमारा एंसर आएगा जबकि आपका answer आया होगा 337 बटे में 7 जो कि ये answer गलत है उसको और आगे बढ़ाएंगे तो आपके कितना हो जाएगा और आगे बढ़ाएंगे तो इसका मान हो जाएगा 81 बटे में 625 पलस उसका value हो जाएगा 256 बटे में 625 whole बटे में इसका value वहाँ यहां पकल थोड़ा गलती लिखे हैं तीन बटे में पांच नहों के इसका वह लुझा? ढूल दो जगा अ इसको पूरा स्फिर्ट से लिख देते हैं उसको चाहिज पूरा लिख देती हैं श्याइन का वहाईलू में लूम बटे में ऐखू हून? तीन बटे में 5 कोस का भेलू अधार बटे में 4 बटे 5 तो इसका LCM हो जाएगा 5 यह हो जाएगा 3 पलस 4 ठीक है यह हो जाएगा अब इसको हम हटा के यहाँ लेकर आ जाते हैं उसको यहाँ लेकर आ जाते हैं तो हो गया 625 LCM दोनों का LCM तो 625 होगा तो होगा 18 plus 256 होल बटे में 7 बटे में 5 यानि मेरे को यह नीचे आ जागा यह थोड़ा कटेगा 125 बारे में और यह नीचे आ जागा तो जागा 337 अब बटे में यह गुना हो जागा 7 25 7 दुना के 14 और 3 24 दिन केतना होता 17 और 7 तकम 7 एक आठ साथ तकम साथ और एक आठ यानि यह एंसर होगा यह उला एंसर नहीं होगा इसको आप उतार लेंगे उतार लिजे थोड़ा कचड़ा जीसा दिख रहा है तो कचड़ा फ्रेस करते हैं फिर से उतार लिजे लेकिन कोस्चन नमर 6 था चलिए पैचड़ा को हटाते हैं साइन के पाहर 4 थीटा प्लस कोस के पाहर 4 थीटा होल बटे में साइन थीटा प्लस कोस थीटा हम बोले हैं क्या कि फोड़ 10 थीटा प्राबर 3 इसका मतलब थैं थीटा प्राबर तीन बटे में 4 लेकिन हम लोगा है जो आदत लगा है उस आदत के पाहर चलेंगे तो साइन बटे में कोस प्राबर 3 बटे में 4 और मान रखना चालु कर देते हैं चालू करेंगे तुन लिखते हैं, 3 के q, 3 के पॉंड 4 प्लस, 4 के पॉंड 4, all बटे में 3 प्लस 4, बड़ावर 181 प्लस, 256 बटे में 7, बड़ावर ये जोडते हैं, 337 बटे में 7, जो की एंसर बिलकुल रॉंग है, रॉंग होने का वज़ा, पाउर का सेम ना होना, 4 पाउर नी ना तो कोई दिक्कत नहीं था, ठीक है, अब यहाँ तो कौन सा नियम, तो ट्रिपलेट, यानि समकुन त्रिफुज का नियम, 3, 4, इसका वन 5, इस पर बनाए, तो ये होता है, लम बटे में, 3 बटे में 5 का है, पॉंड 4, प्लस, 4 बटे 5 के पॉंड 4, all बटे में, 3 बटे 5, प्लस, 4 बटे 5, इसको हल की आगे बढ़े, तो 83 बटे में 625, प्लस, 256 बटे में 625, फोल बटे में, कितना, 5 LCM, 3 प्लस, 4, मेरे को मिल गया, LCM, इसका जाएंगे तो हो जाएगा, 625, आप जाएगा, एककासी, प्लस, 256, बटे में, इसका 7 बटे में 5, साथ बटे में 5 देख लीजेगा थोड़ा से उपर जाना पड़ेगा एकासी प्लस 256 बटे में 625 अब बटे में 7 बटे में 5 यह कट गया था मिरे को और यहां से हल कर दिये थे अलकिय थे तो आया था 337 बटे में 625 बटे में 7 बटे में 5 ये से ये कटा 125 बटे में और गुना 335 बटे में गुना 735 साथ दूनागर 14 तीन सतरह 7 एक आठ समझ में आया दो जगा पर ये नहीं उच किये ये वोला कब कब दो जगों पर नहीं अविज किया है कब कब एक जगह पर जब पॉंस्टेंट जूड़ा है तब दूसरा जब डिग्री सेम नहों तब कि हटा दे रहे कि को स्टन करें आप से मेरा को स्टन है अब छौन यह कितना साथ नंबर साइन थिटा प्लस कॉस्ट थिटा है प्लस क्वोस्ट थिटा होल बते कितना होगा है कि चलिए गुना करके यह बना दोते हैं ध्यान दीजिए अभी गुना करके यह बना दोते हैं इससे यह गुना करेंगे तो फोर सायन ठीटा प्लस फोर कोस ठीटा बते में फाइव सायन ठीटा बना दोते अगर फाइव त। अब उसके बाद minus 5 cos theta cos theta कि इधर लेके आए इधर लेके 5 चार आया तो 9 cos theta और ये इधर गया तो 5 में से 4 घटा तो 1 sin theta यानि कह सकते हैं sin theta बटे में cos theta बड़ाबर 9 बटे में 1 ये समझे दे हैं ये इधर गया ये इधर आ गया 10 theta बड़ाबर 9 ये हम निकाल सकते हैं बाबो 9 का square minus 1 बटे में 9 का square plus 1 और minus 1 दूपर हो गया 81 plus 1 बटे में 81 minus 1 82 बटे में 80 कटके 41 बटे में 40 41 बटे में 40 इसको अब लोग बना लीजिए हाँ इसके short करने का तरीका है देखें भाई हम रेशियो पढ़े नहीं है जो हमारे विदार्थी रेशियो पढ़े होंगे ना उनको हम कुछ और बता है जो लोग रेशियो पढ़े होंगे उनको कुछ और बता है लिख दीजिए इसमें बड़ा कौन है कौस साइन क्योंकि प्लस में है सब्षाइँ है इसमें सही घھता है जान देजिए क्विश्य शाहलेशन देजिए क्यूंकि वहां पर थोड़ा साममीस कर सकता है कर दो ए ए ऐसे कर दोगे सब्स और को श से भाग लगा दिजैन प्राप करने के लिए सब ने कोच कॉस कोथ कॉस AS ठीक है इधर मिलगा 10 ठीटा प्लस वन बट्टे में 10 ठीटा माइनस वन आई तना गा भेलू मिलगा 5 बट्टे में चार गूना कर लिए 4 ठीटा प्लस 4 बढ़ाबर कितना हो जागा भाभू बढ़ाबर 5 ठीटा माइनस 5 यह आके इधर जूटेगा तो 5 चार नौब 5 में से चार जाके घटीए तो 10 ठीटा तो 10 ठीटा हो कितना हो ज़ी नौब ऐसे हो सकता है क्या कर सकते हैं उपडर नीचे साइन कोस्ट दिया है सब में कॉस्ट से भाग लगा दिये तो मैं कॉस्ट से самого कॉस्ट है ही और हम प्लस पॉस्ट टिट बट्टमें सांग हीन थिटा मैनिस कोउस धिता ओर बट्ट में का निया मिशेडीगोग Acho हो लेकिन ये था प्पढवारा हो जाएगा ना इसलिए हाप दिया था यहां पर लिग दिया था कर गोईस्चीन नमर्ट आघ देखे कुश्चन नमर 8 मेरा है बाबो 3 sin theta plus 4 cos theta बड़ावर 5 हो तो 10 theta बाब वाट ऐसा कुश्चन है देखे इसके बनाने का सही लोजी क्या है और आप समय अच्छा नहीं देंगे तो गड़बड हो सकता है इस बात को समझेंगे थोड़ा भूख भी लग गया है ठीक है तो अब जल्दी आपको बढ़ा के भूख लगा है सुबह है ना इसलिए देखे देखे लिए तो यह इस चीज को हम बताने कोश्च करेंगे तो इसके बनाने का क्या सही तरीका है तो सही तरीका यह है कि इसको यहां सबके बट्टा में लाएंगे थीरी साइन ठीटा प्लस फोर कोस ठीटा फोर कोस ठीटा बरावर एक अच्छे एक मत्तमति है साइन साइन कभ एक होता है साइन साइन कभ एक होता है तो हमें याद है कि साइन स्कॉर्ट ठीटा अपलस कोस स्कॉर्ट ठीटा के कॉंसेप्ट में ही एक होता है साइन साइन होता है जब स्क्वाइड स्क्वाइड दूनों जुड़ा हो तब इसका मतलब यह है हाँ बटे में को नहीं है बटे में पांच यह कह सकते हैं तीन बटे में पांच साइन ठीटा प्लस चार बटे में पांच कॉस्ट ठीटा बराबर एक इसका मतलब कह सकते हैं यहाँ पर क्या करेंगे साइन स्क्वाइड आएगा दूसा भी तरीका बताएंगे क्या करेंगे यह कहेंगे साइन इन्टू साइन पलस कोस इन्टू कोस बरावर एक इसका मतलब यह साइन तो साइन है इस sin का value कितना हो गया तब ये cos cos है तो इस cos का value कितना हो गया मतलब इसका मतलब हम कह सकते हैं कि मेरे को या तो sin theta या cos theta का value निकल गया sin theta का value कितना निकल गया तो sin theta का value निकल गया 3 बटे में 5 cos theta कितना value निकल गया तो 4 बटे में 5 इसको ट्रिपलेट पर पहुंचा देंगे तो पहुंचांगे तो क्या हो जाएगा बाबो तीन उसके बाद पांच इसका मान चार और यह हो गया कोश्च टीटा का फैलू देखिए तो कॉस्ट सब्क्रीकर 500 साइए साइन तीट अब मेरा पूछ क्या रहा था पूछ रहा था क कितना हो जाएगा लंब बटे में तीन पर्टे में जाए देख लीजिए कहीं प्रोब्लम नहीं होने चाहिए पूना बताएंगे कबाद पूना बताएंगे यहाँ से इधर लेकर आगे तो एक हो गया दोनों के दे दिए तो 3 परटे 5 4 परटे 5, sin थीटा, cos थीटा दोना है Сine cos 1 कव होता है जब cuatro होता है तब साइन sign होगा cos cos होगा ति साइन का value कितना 3 बटे में इस cos का value कितना 4 बटे में 5 इस बात को हम बता रहे हैं इस चीद से बहुत question हम लोग करेंगे इस चीद से हम लोग बहुत question करेंगे ठीक है चलिए एक question को फिर से इसको एक बार repeat करते हैं तब एक question आप लोगे लिए देते हैं हाँ इस चीज को यदि आप लोग याद कर लेंगे तो बहुत सुन्दर बात है इस चीज को ध्यान दीजाएं क्या बोलने जाने कि यदि ऐसा हो गया तीन बटे में पांच लेकर आए साइन ठीटा प्लस चार बटे में पांच क्वास ठीटा बराबर अचाए छोड़ यहाटा यह ध्यान दीजे हम बोल सकते हैं यदि आप यह याद कर सके तो यह भी हो सकता है कि साइन के साथ हमेशा लंब होगा बोल सकता है तो यहाँ पर आपके दिख लीजे कि सही है कि नहीं तो यहाँ धान देने की स्थितिम हो जाएगा 9 बटे में पांच पलस 16 बटे में 5 जोड़ेते LCM 5 LCM 5 9 प्लस 16 यानि 25 बटे में 5 कट के कितना 5 यानि हम कह सकते हैं कि जो भैलू लिये हैं वो भैलू सही है जो भैलू लिये हैं वो सही है साइन के साथ लंब होगा कौस के साथ अधार होगा यहाँ पर कर्ण होगा। क Oliver को समझेंगे इस बात को कंफर्म इस बात से कंफर्म है तो अब देस धृण दिज्धी साइन के साथ लंब कॉस्त के साथ अधार इसके साथ करण दिक्कत है कभी लग रहा है कि गलती होने के समझान है उसको कूरूव कर लीजीए देख लीजिए कि सई हो डाय कि नहीं अब मेरा सीधे सीधे लिख सकते थे 10 ठीट अबर अबर जब यह लंब है और यह अधार है तो मेरा एंसर हो सकता था तीन पट्टे में अभी ओला कोश्चन का एंसर बोले हैं कितना था तो कोश्चन नवर आठ कैंसर बोले हैं ऐसा ही लगा सकते हैं कि यह साइन के साथ लंब कोस के साथ आधार यहां वह लगाण होगा क्लियर कि बुलिए कोई प्रोब्लम नहीं होने चाहिए प्रोब्लम हो रहा है इसका मतलब हम अच्छा नहीं पढ़ा रहे हैं इस ब कि चलिए कोश्चन नमर्ण देखते हैं अब बस इसके बाद एक कोश्चन और पढ़ेंगा लास्ट उसके बाद एक कोश्चन आप लोग एक दूप दे देंगे उसके बाद आप लोगे रहले क्योंकि कब बैट्री डिस कर देंगे कोई करांटी नहीं बीचिमें भी कर सकता है तो क्लास इंड इस बात को दिमांग बिठा लेंगे और मस्त मान लिजिए कि आपको धन्यवाद जहिंद सब चीज क्योंकि कब बैट्री डिस कर देंगे कोई गरांटी नहीं ठीक है चलिए कोश्चन हमारा रहा थाइफ साइन ठीटा प्लस बाड़ा कोस्ट ठीटा बटी में अधार रहा हम लोग बिलकूल हिंदी भासी हैं इस बात को समझेंगे हम जानते हैं कोश्चन अभी के नुसार हम जानते हैं इसके साथ कोड़ाइक अधार और इधर वाला कौन होता है कौन बोली है या नहित या तरंथ साइन कॉस्थ हां याप पलस चलना चाहिए सतंच के प्लस हो जाए था उसको ध्यान कर लिए तो कॉझे केमें की कार है अपने सर्फें से फिर मेरा भी नाम डुबा और आपका भी तरुलिये गया तो हम का सकते कौन अधार अधार का इसका कितना अधार कि अन्सर आज औहुत Moss Haitest जब कए अ को पिजिए कर ऊसर इसका और भी कोई मेथड आए कि और मेथड यह लेकिन उसले हैं जैसे से इसको घटा में जब की खैशा इसको इसे हिए बना सकते हैं कि इसको एक साइड रखके 12 पॉष एधर रख लेते हैं और 13-5 साइन ठीटा को इधर भेज़ते हैं दूनों साइट बर्ग करेंगे और उसके बाद सबको साइन में कर्वर्ट कर देंगे यानि एक सोच्छोगा लिस कोस्ट भाइट ठीटा बढ़ाब दुन साइट बर्ग करें 179 उसके बाद मायद प्लस 25 a square plus b square 25 sin square theta minus 13,5,62 130 होता है 230 sin theta क्या चीज में कर दीजेगा सब को sign में इसको भी sign में इसको भी sign में लेकिन इतना बड़ा process हो जागा इतना बड़ा अराम से देख लिजेगा अगले class में इसको deal कर सकते हैं लेकिन लग नहीं रहा है को चीज नहीं लग रहा है क्योंकि बैटरी डिस दिख रहा है हमको लाल दिख रहा है कब चला जाए कोई गरांटी नीज लिए इस पर deal नहीं करेंगे इसको सब को क्या जम बदल लिएगा sign में ये sign है ये sign है इसको भी sign में बदल ये कैसे बदलेंगे तो लिखेंगे 144 my 1 minus sign square theta लिख देंगे और फिर दिखास में कर टूरते रहना बनाते रहना हमको कोई दिक्कत नहीं बावो question नमर 10 एक दो question आप लोग को दे देंगे बनाने के लिए बच जाता है तो 10 a square minus b square sin theta plus 2ab cos theta बड़ाबर a square plus b square हो तो cot theta का भेलू ऐसे पुछा एक जान में 10 theta का भेलू वही पुछ लिजी 10 theta ठीक है अब हम क्या बोलें वोई sign दिख रहा है ना cos cos ऐसे दिख रहा है ना ऐसे दिख रहा है तो इसके साथ होगा अधार इसके साथ होगा अधार इसके साथ होगा करण यानि हाँ करण रहेगा अंती में मुर्चा समभलने के लिए सबसे अंती में बड़ा आदमी रहता है हम समभाल लेंगे तो 10 theta क्या हो जेगा बाब लंब बटे में अधार और इस question को गलती से नियम से बनाने चल गए ना तो पहले एक से दो पन्ना और उसके बाद ना नियाद आ जाएगी भाबो ठीक है यह एक से दो पन्ना आराम से लग जाएगे लंबा चूणा जाएगा कुना भागा करते करता आ जाएगा ऐसा नहीं हम बोले क्या साइन ठीटा कॉस ठीटा बराबर इधर कुछ दिया है प्लस वै तो यह इसकी एक्स्प्रेशन है साइन इंटू साइन का आए है कॉस इंटू कॉस का ठीक है लेकिन बटा में बूला आएंगे तब बटा में लेकर आएंगे तब इसका मतलब ऐसे करके A square minus B A square बट्टे में 2 A भी ऐसे करके तम क्लियर कोई डाउट शलिए हटा इसको आप लोग के लिए question आप लोग के लिए question घर के लिए cos 10 plus cos 20 plus cos 360 माइनस ठीटा sign कीज़े sign 10 sign 20 dot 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 sign 360 बड़ा होट 10 20 30 45 60 समझ रहा है sign 360 यह question आप लोग बना लेंगे question number हम 10 पढ़ा है तमाल लोग के लिए गा रहा है और एक 12 question देखे आपको sign ठीटा plus cos ठीटा बड़ाबर 17 बटे 13 होतो होतो हमें चाहिए 10 ठीटा के बहलो 10 ठीटा के बहलो यह आप लोग बना लेंगे दो question यह वोला expression समझ में आया नवाब आपको 3 sign ठीटा plus 4 cos ठीटा बड़ाबर 5 होतो sign के साथ लंब sign के साथ लंब cos के साथ अधार और उसके बाद यह होता है को नवाबर जो पूछे हो निकाल लेंगे यह समझ में आये न नहीं समझ में आये तो हमको नहीं पढ़ाने आ रहा है यह बात confirm आप लोग अराम से पढ़िए चलिए आज के लिए इतना ही धन्यबाद ड़जे हिंद आप लेगा यह बात